सो जिन स्टूडेंट्स की Counseling चल रही है 2021 के aspirant, second round of counselling, all India counselling खत्म हो चुकी है ऑल इंडिया कोटा के लिए, और अब आपकी स्टेट Counseling होगी। और दूसरी तरफ ऑल इंडिया Counseling के अंदर, ऑल इंडिया कोटा के अंदर आपकी मॉपअप राउंड की इसके बाद Counseling चालू होगी। एक क्वेश्चन का मैं आंसर कर देना चाहता था, पिछले वाले वीडियो में मैंने एक जगह पे गलत चीज बोली थी, मैं आपको उसके बारे में बता देना चाहता था। ये चीज देख लीजिए जरा। यदि आपको सीट अलॉट हुई है तो दो तरीके से हो सकती है, या तो आपको अपग्रेड हुआ है या फिर आपको फ्रेश अलॉटमेंट हुआ है सेकंड राउंड के अंदर। मैंने आपसे कहा था कि आपको अपग्रेड हुआ है तो आप आगे अप्लाई नहीं कर सकते, आपको कंपलसरी है वो वाला कॉलेज लेना, और उसके बाद आपका स्टेट का जो, अ, अ, Counseling है उसको भी आप एक्सेप्ट नहीं कर सकते। फ्रेश अलॉटमेंट में आप ये कर सकते हैं कि आपने यहाँ पे मना कर दिया और उसके बाद आपने स्टेट में मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट कर लिया, ठीक है। ये चीज मेरे साइड से गलत थी। इसके अंदर दोनों केसेस के अंदर, दोनों केसेस के अंदर आप सीट छोड़ सकते हैं और उसके बाद स्टेट Counseling में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं और आगे के मॉपअप राउंड में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये चीज यहां से निकल के आई। देखिए पॉइंट नंबर 18 जो आपका इंफॉर्मेशन बुलेटिन है बहुत क्लियरली ये चीज बोलता है, in case candidate is upgraded, ये अपग्रेडेड वाले के लिए बोल रहे हैं। मैंने पिछले वाले में इसके लिए तो कहा था कि कर सकता है, पर मैंने इसके लिए मना किया था, which is, which is not correct. ये यहां से पता चल रहा है। Candidate is upgraded during second round of allotment process, seat allotted, ये ऑल इंडिया Counseling की बात चल रही है। Seat allotted during first round will be automatically cancelled, ये आपको पता है, मैंने बता दिया था। And candidate will have to join the college seat allotted during second round after obtaining online generated relieving letter from college allotted in round 1। ठीक है, रिलीविंग लेटर मिल गया राउंड 1 से, क्योंकि आपके पास वो है नहीं, आपका अपग्रेड हो गया। यदि कैंडिडेट ज्वाइन नहीं करता, if a candidate does not join the college seat allotted during second round within stipulated period, उनकी फीस चली जाएगी, सिक्योरिटी डिपॉजिट, और उसके बाद वो फ्रेश रजिस्ट्रेशन करके मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको ये चीज थोड़ी सोचनी पड़ेगी कि आप सीट छोड़ना चाहते हैं क्योंकि आपको लगता है कि आपको स्टेट से बेहतर सीट मिलने वाली है। ये डिसीजन आपको लेना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा डिसिंक्रोनाइजेशन चल रहा है, स्टेट का थोड़ा बाद में आ रहा है, और उससे पहले आपको, जैसे यूपी की बात करें, यूपी का शायद रिजल्ट 8 या 9 तारीख को आएगा और आपको 5 तारीख तक राउंड 2 का डिसाइड करना है कि आप उसके अंदर ज्वाइन कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं। लास्ट डेट शायद, अ, 5 मार्च है। ठीक है, तो ये चीज इंपॉर्टेंट है। पर फैक्चुअल चीज ये है कि ये दोनों स्टूडेंट्स RESIGN कर सकते हैं और उसके बाद they can participate in mop up round all India counselling में and they can participate in state, uh, counselling, दोनों में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट चला जाएगा, आपको वापस रजिस्टर करना पड़ेगा, वापस फीस देनी पड़ेगी।
वापस रजिस्टर करना पड़ेगा, ठीक है। मैं आपको वापस एक चीज बता देना चाहता हूं, यदि आपके पास एक अच्छा चांस नहीं है, ठीक है, कुछ स्टूडेंट्स को पता होगा कि हाँ यार स्टेट में तो मिल जाएगा, ठीक है, पर यदि आप रिस्क लेना चाहते हैं, मैं स्ट्रांगली रेकमेंड करूंगा कि यह बैड स्ट्रैटेजी है, रिस्क मत लीजिएगा, आपके करियर का सवाल है, ठीक है, रिस्क मत लीजिएगा, आपके करियर का सवाल है। यदि आपको, अ, जो कॉलेज मिला है ठीक ठाक है, आप ऐसी सिचुएशन नहीं कि नहीं कुछ भी हो जाए यहाँ पे नहीं जाना, बहुत ही खराब है, मुझे नहीं जाना, तब तक सोच लीजिएगा आप मॉपअप के ऊपर डिपेंडेंट हैं तो आप रिस्क ले रहे हैं, ठीक है बच्चों।